नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज बात करूंगी कैसे उपाय की जो पहले सावन के सोमवार को उन बच्चे बच्चियों को ज़रूर करना चाहिए जो बच्चे बच्चियां ये कहते हैं कि हमारी विवाह के रिश्ते आते हैं और आकर वापस मुड़ जाते हैं, चले जाते हैं। और उन लोगों को भी करना चाहिए जिन लोगों के संतान की प्राप्ति की जो उम्मीद रखते हैं, आशा रखते हैं, उन लोगों को भी करना चाहिए जो नौकरी से या बिजनेस से किसी प्रकार से परेशान हैं। इवन यहाँ तक कि कहूँगी कि जो कोई रोग मुक्ति चाहते हैं उन लोगों को भी ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। सावन का महीना बहुत पवित्र महीना, भोलेनाथ को समर्पित महीना चल रहा है और इसमें लोग तरह तरह से भोलेनाथ की पूजा, तरह तरह की सामग्रियाँ अर्पित करके करते हैं, भोलेनाथ को प्रसन्न करते हैं, माँ गौरी को प्रसन्न करते हैं ताकि उनकी हर मनोकामना पूर्ण हो, उन्हें संकटों से, विपत्तियों से, कष्टों से मुक्ति मिले। चूँकि इंसान जो है वो कुछ नहीं कर सकता अपने कर्मों के भुगतान के आगे, सिर्फ ईश्वर ही हैं जो उनके संकटों को काट सकते हैं, जो उनकी विपत्तियां दूर कर सकते हैं। तो आज का उपाय हमारा जो है, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, समझिएगा, तभी आप उपाय कर पाएंगे। आज ही आपको इस उपाय को करना है। चूँकि मैं वीडियो अभी डाल रही हूँ पहले सोमवार में सुबह ही, तो आप इसको शाम को उपाय को ज़रूर करिएगा। कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगना है, कोई ज़्यादा खर्चा नहीं लगना है इसमें। आपके पास दही एक कटोरी होना चाहिए। मैं कहूँगी कि घर का जमा हुआ अगर आपके दही है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं जमा हुआ है तो आप बाज़ार से ले आइए दही। और इस उपाय को आप चारों सोमवार को करिएगा। किसी बच्ची ने मेरे को कल के कमेंट बॉक्स में पूछा था कि क्या शुक्र ग्रह को मजबूत करने का कोई उपाय है। बिल्कुल, भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए, शुक्र ग्रह को अपने फेवर में करने के लिए बिल्कुल हमारे पास बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जो सभी ग्रहों को खुश कर सकते हैं। भोलेनाथ को तरह तरह की सामग्रियां अर्पित करके, पूजा करके उनकी हम सभी ग्रहों को खुश कर सकते हैं। तो आज का जो उपाय है ये शुक्र ग्रह को मजबूत करने वाला उपाय है। क्योंकि सब बच्चे जानते हैं कि शुक्र ग्रह जो होते हैं वैवाहिक के कारक होते हैं। आपके विवाह में आपको विवाह तो आपका गुरु भगवान बृहस्पति भगवान करवा देंगे, लेकिन आपका विवाह एक अच्छे इंसान से जो आपको खुश रखेगा, आपको लग्जरी लाइफ देगा, आपको आपकी सारी सुविधाएं आपको पूर्ति करेगा, ऐसा इंसान आपको खुश रखने वाला, प्रसन्न रखने वाला, आपको बहुत केयरिंग, लविंग, प्यार करने वाला इंसान आपको मिलेगा, ये शुक्र भगवान तय करेंगे। तो शुक्र भगवान को प्रसन्न करना सबसे पहले ज़रूरी है। शादी हो गई फिर हाँ दुखी हैं तो कोई मतलब नहीं निकला उस शादी का, लेकिन शादी हो जाए लेकिन आप खुश रहो, सुखी रहो, ये सबसे बड़ा मतलब है। तो आज का उपाय शुक्र भगवान को खुश करने का है, ज़रूर करिएगा इस उपाय को। आप वीडियो को बीच में स्किप मत करिए, मैं आपको उपाय बता रही हूँ कि आपको किस तरह से इस उपाय को करना है। आप दही ले आइए, अभी ले आइए, चाहे वीडियो देखने के बाद दही ला के, और अगर आपके घर में जमा हुआ है तो सिर्फ एक कटोरी दही चाहिए। उस एक कटोरी दही को एक पतला सा साफ़ सुथरा स्वच्छ कपड़ा ले लीजिए, धुला हुआ। अगर नया है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपके धुला हुआ नया नहीं है तो धुला हुआ कोई कपड़ा हो पतला सा, उसमें इस दही को बांध कर लटका दीजिए। इस दही का पूरा पानी निकाल देना है। और इतने घंटे हैं आपके पास, सायंकाल की जो पूजा है उससे पहले पहले आपका ये दही पूरा निचुड़ जाएगा, पूरा इसका पानी निकल जाएगा लटका हुआ। नीचे एक बर्तन रख दीजिए, नीचे टपकता रहेगा ये दही का पानी उसमें। तो आपका दही पूरा निचुड़ा हुआ होगा एकदम से, एक जिस तरह से बहुत सख्त आटा गूँथा हुआ होता है उस तरह का ये एक पेड़ा बन के रह जाएगा। इस पेड़े को लीजिए और ये सख्त सख्त जो है दही आपका पानी वाला दही होगा तो देखिए फिर शाम को उतना वो ढीला रहेगा और सख्त नहीं हो पाएगा। बिना पानी का दही जो अच्छा से जमा हुआ होता है वो ही सख्त हो पाएगा शाम को। तो शाम को ये सख्त हो जाएगा। इसको लीजिए, ये गोल गोल है तो इसको थोड़ा सा चाकू लेके थोड़ा सा काट छाँट करके अगर सही तरीके से गोल नहीं है तो इसको गोल कर लीजिए। गोल करने के बाद इसको थाली में रखिए। अब ये आपके शिवलिंग है, दही के बने हुए भोलेनाथ हैं। अब इनकी आप पूजा करना शुरू करेंगे। इनकी पूजा में आपको क्या क्या अर्पित करना है वो मैं बता रही हूँ आपको, और इनके सामने कौन से आप मंत्र का जप करेंगे ये भी बताऊंगी अभी आगे। आप इन भोलेनाथ को एक तो गुलाब के दो फूल ज़रूर अर्पित करिएगा जो शुक्र के प्रतीक होते हैं। इन भोलेनाथ को आप चीनी ज़रूर अर्पित करिएगा जो शुक्र की प्रतीक होती है। इन दही के भोलेनाथ को आप चावल ज़रूर अर्पित करिएगा जो शुक्र के प्रतीक होते हैं। इन भोलेनाथ को आप दही के भोलेनाथ जो हैं आप इनको मिश्री अर्पित करिएगा प्रसाद के रूप में, जो कि बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि मिश्री भी शुक्र का प्रतीक है। इन भोलेनाथ को आप दूध ज़रूर अर्पित करें थोड़ा सा, इवन यहाँ के पंचामृत अर्पित करें थोड़ा सा, चम्मच में थोड़ा सा मिला लें दूध, दही, गंगा जल, घी, घी भी शुक्र का प्रतीक है, और थोड़ा सा चीनी।
ये मिला लीजिए। सारी शुक्र की चीज़ें हैं, आप सारी मिला के चम्मच में मिला लीजिए, क्योंकि ये वो शिवलिंग नहीं है जिन पर आप कोई भी चीज़ें उड़ेलते जाएंगे, जल, दूध खूब सारा, बहुत सारी चीज़ें नहीं। ये दही के बने हुए हैं आपके, और आप जानते हैं कि दही बहुत ज़्यादा देर तक सख्त नहीं रह पाएगा। और इसको आप उनके ऊपर ये पंचामृत अर्पित करिए जो शुक्र के प्रतीक हैं। भगवान शुक्र बहुत आपके फेवर में होंगे, भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होंगे। ये सारी चीज़ें आप अर्पित करें और थोड़ा सा जल, जैसे ही चम्मच से आप पंचामृत अर्पित करें तो उसके पीछे जल अर्पित करना, कोई भी चीज़ आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं उसके पीछे जल अर्पित करना, शुद्ध जल अर्पित करना बहुत ज़रूरी होता है। जितना एक चम्मच आप पंचामृत अर्पित करते हैं इन पर, वो ही आप एक चम्मच जल अर्पित कर दीजिए बस इनके ऊपर। अब आपको जोत करनी है शुद्ध देशी घी की, शुक्र के प्रतीक हैं। आपको उस कपूर के साथ जोत अर्पित करनी है, आपको कपूर के साथ, कपूर शुक्र के प्रतीक हैं। आपको जो चीज़ें शुक्र की हैं वो सारी भोलेनाथ को अर्पित करनी है आज के दिन। आप देखिए कि पहले शुक्रवार, दूसरे, तीसरे, चौथे शुक्रवार तक आपके शुक्र इतने फेवर में आपके होंगे कि आप समझ नहीं पाओगे कि एक बहुत अच्छा सा, जिसे कहते हैं कि बहुत आदर्श पति पत्नी का जोड़ा होता है, वो आपका बनेगा। आपके लिए रिश्ता उस लड़के का आएगा जो आपके लायक होगा, आपको खुश रखने वाला होगा। लड़के भी इस उपाय को करें, मम्मी पापा करें बच्चों का संकल्प लेकर, बिल्कुल कर सकते हैं। लड़के करें इस उपाय को, <clears throat> उनके लिए तो शुक्र है ही सबसे पहले ज़रूरी। उनके लड़कों के विवाह के कारक शुक्रदेव होते हैं, लड़कों को सबसे पहले इस उपाय को करना चाहिए। और दही के इस शिवलिंग का आप चारों सोमवार में उपाय करिएगा। चारों सोमवार में आपकी बहुत शीघ्र से शीघ्र मनोकामना पूर्ण होगी, हर तरह की मनोकामना पूर्ण होगी। ये नहीं है कि एक ही होगी, हर तरह की मनोकामना पूर्ण होगी। इस उपाय को आज ही ज़रूर करें। मैं उम्मीद करती हूँ कि सभी बच्चे बच्चियाँ इस उपाय को ज़रूर करेंगे और उनकी मनोकामना पूर्ण भी ज़रूर होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। <clears throat> Comment box में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। मैं मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।